नमस्कार। जो हमारा टॉपिक है class eleventh chapter second exercise 2.3 और क्वेश्चन फिफ्थ से स्टार्ट है, क्योंकि चार तक हम पिछली वीडियो में कर चुके हैं, आज पाँच से स्टार्ट है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को Subscribe कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए। तो हम अपने टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। ए हमारे को दिया minus one zero two three, B दिया है one two five eight nine ten. F x y यानी जो हमारी रिलेशन है Function की वो क्या रखी है, y is equal to x square plus one. जो x है ए में बिलोंग कर रहा है, जो y है बी में बिलोंग कर रहा है, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि list the element of f, कि आप f को लिखिए, ठीक है। देखो पुट कौन सा करना है, पुट करना है ए वाला। देखो y is equal to क्या है मेरे पास, x square plus one. When x is equal to minus one, जब x is equal to minus one होगा तो माइनस वन का स्क्वायर क्या होगा, प्लस वन, टू आ जाएगा। When x is equal to zero, तो जीरो का square zero plus one one आएगा। और जब x is equal to two, जब x is equal to two होगा तो टू टू जा फोर, टू टू जा फोर प्लस वन फाइव आ गया। और जब x is equal to three होगा तो थ्री का square nine plus one ten आ गया। तो माइनस वन पुट किया टू आंसर आया, जीरो पुट किया वन आंसर आया, और टू पुट किया फाइव और थ्री पुट किया तो टेन। तो हमारे f क्या बनेंगे, देखो hence f is equal to minus one two zero one two five and three nine three ten. ये हमारा क्या होगा, आंसर होगा। क्योंकि आप देखना x की वैल्यू ऑर्डर पेयर में हम यहाँ लिखते हैं, ठीक है, और यहाँ पे क्या होता है y की वैल्यू होती है, और यहाँ पे क्या होती है x की वैल्यू होती है, यहाँ पे x की, यहाँ पे y की, ठीक है। तो आपका f क्या बना, जैसे माइनस वन पुट किया तो टू आंसर आया, जीरो पुट किया वन आंसर आया, ये आपका क्या हो गया, f हो गया। अब क्वेश्चन जो सिक्स है देखना, अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन सिक्स क्या दे रखा है, f दे रखा है हमारे को, f क्या दे रखा है, देखो f दे रखा है one one two three zero minus one and minus one minus three. We a linear function, f क्या दे रखा है, linear Function दे रखा है, और कहां से कहां तक, f कहां से कहां तक दे रखा है, z से z तक, एफ दे रखा है जेड से जेड तक, ठीक है, और फाइंड एफ एक्स, आपने एफ एक्स बताना है। देखो तो हम मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं, जैसे देखो आप क्या लिखोगे, since f x is a since f x is a linear function, f x is a linear function, और किसमें है, ऑर्डर पेयर में। देन लेट लेट कर लिया, let f x is equal to a x plus b. F x क्या मान लिया, ए एक्स प्लस बी। अब इस फंक्शन में क्या है, जब एक्स की वैल्यू वन पुट की तो उत्तर वन आया। देखो एफ वन वन पुट कर दिया एक्स की जगह, तो वन प्लस बी यानी कि क्या आया, ए प्लस बी। अब मेरे को एफ वन दे क्या रखा है, एफ वन मेरे को दे रखा है वन वन, यानी कि देखो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, एक बार लिखता हूँ मैं, जैसे हमारे पास में क्या है एफ वन वन, ठीक है, एफ टू क्या है थ्री के बराबर है, एफ जीरो माइनस वन के बराबर है, ठीक है, और F minus one minus three के बराबर है। तो ये दे रखा है। जैसे मेरा फर्स्ट में क्या आया, a plus b f one के बराबर आ रहा है, एफ वन क्या है वन के बराबर, this implies a plus b किसके बराबर आया, वन के बराबर आया, ठीक है। जैसे इसको नाम दे दिया समीकरण एक, इक्वेशन वन। अब एक और ले लेते हैं, जैसे दो माइनस एक या जीरो, जीरो वाला आसानी से हो जाएगा। देखो when x is equal to zero, when x is equal to zero, जब x जीरो पुट करोगे तो दिस इंप्लाइज एफ जीरो, यहाँ क्या हो जाएगा ए जीरो प्लस बी, यानी कि क्या बचा, बी बचा, ठीक है। अब एफ जीरो किसके बराबर, माइनस वन के, दिस इंप्लाइज बी की वैल्यू कितनी आई, माइनस वन, बी की वैल्यू कितनी आई, माइनस वन। अब यहाँ पुट कर देंगे फ्रॉम वन, अब क्या होगा, देखो क्या लिखोगे, फ्रॉम वन, बी की वैल्यू यहाँ पुट कर देंगे तो a minus one is equal to one, this implies a की वैल्यू कितनी आई, टू आई, वन उस साइड गया तो two I. Using the value of a and b, using value of a and b in equation star दे दिया, जैसे इसको नाम, जैसे क्या दे दिया स्टार, इक्वेशन स्टार में यूज कर दिया। तो एफ एक्स मेरा क्या बना, ए की जगह क्या यूज करूंगा दो, x as it is, b की जगह क्या हो जाएगा माइनस वन, क्योंकि बी की वैल्यू कितनी थी माइनस वन। ये मेरा क्या बन गया, एफ एक्स बन गया, ठीक है, जो मेरे से पूछा गया था। अब आप इसमें जैसे इसने देखा दो पुट करोगे, दो दूनी चार तो तीन आएगा, बिल्कुल सही है आपका। माइनस एक पुट करोगे तो कितना आएगा, माइनस एक माइनस के तीन आ गया, तो ये आपका क्या हो गया, एफ एक्स हो गया। अब क्वेश्चन सेवन देखिए, Which of the following function are odd and which are even. देखो ओड और इवन के बारे में एक बार और बताता हूं आपको, मैं पहले बता चुका हूं। अगर f माइनस एक्स करते हो, अगर माइनस एफ एक्स के बराबर आता है, f minus x minus f x के बराबर आता है तो ओड होगा, ठीक है। और अगर इवन कब होगा, इवन जब होगा जब एफ एक्स नेगेटिव करने के बाद क्या आया मेरा पॉजिटिव एफ एक्स आया, यानी कि यूं का यूं एफ एक्स आ जाए, ठीक है, तो क्या होगा इवन, और तब क्या होगा ओड। तो जैसे फर्स्ट सम लेते हैं, सेवन्थ क्वेश्चन फर्स्ट सम, ठीक है, first part, y is equal to three x four minus five x square plus six. एक बात याद रखिए, जैसे क्या है, मैं इसको पुट करके बताता हूँ, y बराबर क्या है, एफ एक्स है, देखो y is equal to f x लिख सकते हैं, three x four five x square plus six, put changing x in minus x, changing x to, देखो x to minus हुआ x, x किस में चेंज कर दिया, माइनस एक्स में कर दिया, तो क्या हुआ आपका इस तरीके से हो जाएगा, f माइनस एक्स थ्री क्या होगा, थ्री माइनस एक्स की four, five minus x square plus six. अब यहाँ पे कितना आया, x की four as it is, three x की फोर, नेगेटिव बाहर आएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, नेगेटिव बाहर आएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, five x square plus six. You can see it is equal to f x, ये तो एफ एक्स के इक्वल है, hence it is even, therefore it is even. अब एक बात और याद रखिए, जब आपकी वेरिएबल की पावर इवन होती है तो वो क्या होगा, इवन ही होगा, ठीक है, क्यों, क्योंकि उस पर साइन चेंज करने का कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब सेकंड पार्ट देखिए, y is equal to f x ले लेते हैं, is equal to two x cube plus five x, changing x to minus x तो क्या होगा, f minus x two into minus x cube plus five into minus x. तो ओड पावर है नेगेटिव की तो क्या आएगा, ओड ही आएगा, सॉरी नेगेटिव ही आएगा, तो माइनस टू एक्स क्यूब ये माइनस फाइव एक्स। अब नेगेटिव बाहर ले लिया तो क्या बचा, two x cube plus five x, तो नेगेटिव बाहर ले लिया तो क्या बचा, two x cube plus five x, ये किसके बराबर आया, एफ एक्स के, यानी कि मैं किसको क्या लिख सकता हूँ, माइनस एफ एक्स, क्या लिख सकता हूँ, माइनस एफ एक्स। अब साइन चेंज करने के बाद नेगेटिव आ गया तो इसका मतलब क्या है, देयरफॉर इट इज ऑड, ये क्या हो गया, ऑड हो गया। अब जो नेक्स्ट पार्ट है इसका नेक्स्ट पार्ट देखिए, जो इसका थर्ड पार्ट है, देखो y is equal to under root mod x plus seven. Mod x मैंने बताया था, मोड x क्या होता है, f x is equal to जैसे मोड x है, ठीक है, आप f माइनस एक्स करते हैं तो माइनस एक्स, जब मोड की प्रॉपर्टी होती है वो क्या करती है, जब ये नेगेटिव बाहर आएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, यानी कि मोड x आएगा, मतलब ठीक है, मोड x ही रहेगा। या फिर आप ये लिख सकते हैं जब इसमें साइन चेंज करते हैं तो क्या हो जाएगा, ये प्लस का x आ जाएगा। मोड की प्रॉपर्टी होती क्या है, जैसे ये नेगेटिव जब मोड के अंदर होगा तो पॉजिटिव हो जाता है। जैसे आपने माइनस टू पुट कर दिया तो क्या होगा, माइनस टू, जब मोड की प्रॉपर्टी खोलोगे तो क्या आएगा, प्लस का टू आएगा, यानी कि नेगेटिव पॉजिटिव हो जाता है। तो इस पार्ट में आपका यही है, देखो y is equal to क्या कह दिया, f x mod x plus seven. देखो x बराबर क्या पुट कर दिया, x बराबर माइनस एक्स, तो यहाँ पे भी माइनस एक्स हो जाएगा प्लस सेवन। अब जब आप इसको खोलोगे तो क्या आएगा, मोड x प्लस का हो जाएगा यूं का यूं प्लस सेवन, ये किसके बराबर आया, एफ एक्स के बराबर आया, यानी कि आपने नेगेटिव चेंज किया तो प्लस का ही आया, देयरफॉर इट इज इवन. ये क्या फंक्शन है, इवन फंक्शन है, ठीक है। अब y is equal to जो फोर्थ पार्ट है, y is equal to under root x, sorry greatest integer x minus x, greatest integer x minus x, ये फंक्शन क्या है, देखो इसके बारे में मैं बता चुका हूं आपको, ये इसको फ्रैक्शनल पार्ट बोलते हैं, फ्रैक्शनल पार्ट, ठीक है ना, फ्रैक्शनल पार्ट होता है ये। ग्रेटेस्ट इंटीजर भी मैं बता चुका हूं, जैसे अगर 3.1 पुट करोगे तो हम नंबर लाइन में उस साइड जाते हैं, तो ग्रेटेस्ट इंटीजर कौन है, उसके बाद 3 है, ठीक है। तो जब आप इसमें पुट करके देखोगे तो हम इसको बता नहीं सकते कि ये नेगेटिव आएगा पॉजिटिव आएगा, क्यों, क्योंकि इसमें जब आप नेगेटिव पुट करोगे तो नेगेटिव आएगा, पॉजिटिव पुट करोगे पॉजिटिव आएगा, ठीक है। और आपका क्या होगा, यहाँ पे x अगर मतलब नेगेटिव पुट कर दिया पॉजिटिव हो गया, पॉजिटिव। अब एक बात देखिए, एक तो आपका नेगेटिव हो गया, एक आपका पॉजिटिव हो गया। आप इसको अगर पुट करके देखोगे, जैसे x बराबर मान के चलो माइनस पाँच पॉइंट दो पुट कर दिया, तो यहाँ पे माइनस पाँच पॉइंट दो पुट कर दिया, क्या आएगा, माइनस का छः, यहाँ पे कितना आएगा, प्लस का हो जाएगा, ठीक है। मतलब ये चेंज होता रहेगा साइन के साथ। तो डियर ऐसा है, ये आपका क्या होगा, नाइदर इवन नाइदर इवन नोर ओड, ना तो ये इवन होगा ना ही ये ओड होगा। अगर आपने इसको अच्छे से समझना है तो हम इंट्रो में इसके बारे में बता चुके हैं, वहाँ पे आप देख सकते हो। और अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा share कीजिए। धन्यवाद।